भर्त्रुहरी नीतिशतक दुर्जन निंदा श्लोक क्रमांक बावनते एकसट नेरेटेड बाई सुन्दरहटंग्डी मिशिगन उत्तर अमेरिका श्लोक क्रमांक बावन अकरुनत्वं मकारण विग्रह परदने परयोशिति चस्प्रुह सुजन बंदु जनेश्व सहिष्णुता प्रकृति सिद्धम इदम ही दुरात्मनाम वृत्त दुरुत विलंबित अन्वै अकरुनत्वं मकारण विग्रह परदने परयोशिति चस्प्रुह सुजन बंदु जनेश्व सहिष्णुता इदम दुरात्मनाम प्रकृति सिद्धम दयान करना, बिनाकारण द्वेश करना, पराये धन और स्त्री की इच्छा करना, सज्जन और अपने बंदुजन से इर्शा, ये सब दुर्जन के सुभाविक लक्षण है। श्लोक क्रमांक तिरेपन, वर्स नमबर फिफ्टी त्री, दुर्जना परिहरतव व्यो, विद्यया भूशितो पिसन, मनिना लंकृता सर्पह, किमसव नभयंकरह, वृत्त अनुष्टु, अन्वय, विद्यया अलंकृता हा अपिसन, दुर्जना हा परिहरतव व्या, मनिना भूशिताह, असव सर्पह, नभयंकरह, किम, दुर्जन यदि विद्यया से भी भूशित हो, तो भी वह परित्याग कही योग्या है, क्या मनि से भूशित सर्पह भयंकर नहीं होता? An evil man, though he be adorned with learning, should be avoided. Is a serpent, though adorned with a serpent stone, not dangerous? श्लोक क्रमांक चोपन, वर्स, वर्स नमबर 54, जाद्यम्रीमति गण्यते वरतर चव, दंभश्यु चव कैतवं, शूरे निर्गुनता मुनाव विमतिता, दैन्यम्प्रिया लापिनी, तीजस्विन्यव लिप्तता मुखरता, वक्तरिय शक्तिष्तिरे, ततको नाम गुणो भवेत्स गुणिनाम, योदुर्यनाईर नांकिता, बृत्त शार्दूल विक्रीडिता. अन्वय, रीमति जाध्यम गण्यते, व्रतरुचव दंबह, शुचव कैतवं, शूरे निर्गुनता, मुनाव विमतिता, प्रिया आलापिनी दैन्यम्प्रिया लिप्तता, वक्तरि मुखरता, स्थिरे अशक्तिही, तत यहा दुर्जनाई ही न अंकिता, सहा कहा नाम सुगुने नाम गुणाहा भवेत, दुर्जन लोग लज्जावान को जड़, ब्रतदारी को दंबी, पवित्र को पाखंडी, शूर को निर्दई, मुनि को मूर्ख, प्रियभाशी को दीन, तेजस्वी को गमंडी, वक्ता को वक्तवादी, और स्थिरे चुत्तवादे को आलसी कहते हैं, गुणियों में काउंसा ऐसा गुणा है की जिसको दुष्ट लोग कलंक नहीं लगाते, इवल-minded persons ascribe dullness to the shy, hypocrisy to one who has a liking for rigid vows, deceit in the case of the pure-minded, cruelty to the brave, ignorance to one given to meditation, servility with reference to the curtious, pride to the spirited, prattling to the eloquent, feebleness to the steady. What trait then in persons possessed of good qualities is not branded by the wicked? श्लोक क्रमांक पच्चपन वर्स नूमबर 55 लोबश्चेद गुनेन किम पिशनता यद्यस्ति किम पात कैहि, सत्यम्चेत पसाचकें शुचिवनो यद्यस्तितीर थेनकिम, सौजन्यम् यदिकेन्नि जैस्वमहिमा, यद्यस्तिकिम् मंडनाईहि, सद्विद्या यदिकिम्धनाईर पयशो, यद्यस्तिकिम् वृत्यना, वृत्यस्तिकिम्धनाईर पयशो, यद्यस्तिकिम्धनाईर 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 पय यदि अपयशह अस्ति मृत्युनाकिम जिसमें लोब है, उसमें फिर और अवगुन क्या चाहिए, जो कुटल है, उसको और पातक करने का क्या प्रयोजन, सत्य है तो तब की क्या आवश्यक्ता, मन शुद्ध है तो तीर्थ यात्रा करने से अधिक क्या होगा, जो सच्चन है उन्हें मित्र और कुटुम्वियों के क्या कभी है, ये शस्वी को कीर्थी से बढ़कर क्या पूशन है, सद्विध्या है तो अन्य दन की क्या आवश्यक्ता है, और जिसको अपयश है, उसको मृ जुपाने पर भी क्या होगा, अर्थात मरने पर भी अपयश का कलंक मित नहीं सकता। What other vice is there beyond average? What sin can be worse than slandering? What birth of penance is when there is veracity? Where is the need of a sacred place to the pure mind? What need of relatives if there be civility? What better ornament than one's own fame? What value of wealth when there is learning? And where remains the fear of death after disgrace? Shloka Kramanka Chappan, verse number 56 शशी दिवसदूसरो गलित यव नाकामिनी सरो विगत वारिजं मुकमनक्षरं स्वाकृते प्रभुर्दन परायन सतत दुर्गत सज्जनो नृपांगन गत खलो मनसिर सप्त शल्यानिमे वृत्त प्रुत्वी अन्वय दिवसदूसरह शशी गलित यव नाकामिनी विगत वारिजं सरह सु आकृतेहे अनक्षरं मुकम् धन परायनहा प्रभुव। शतत दुर्गतिही सत जनहा नृप अंगन गतहा खलाहा एतानी में मनसी सप्त शल्यानि दिनका मलीन चंद्रमा यववनहीन सुंदर स्थ्री कमलहीन सरोवर सुंदर रूपवान पुरुषका अक्षरहीन मुकः धनी कृपन सज्जन दरिद्री अव राजसबा में प्राप्त दुष्टिये सातो हमारे मन को काटे की समान खटकते हैं श्रहते हैं श्रहते हैं श्रहते हैं स्वंद्र मखवाल स्थ्रीज अवंच्छ में च्रहते हैं प्रोण्ड़ इंसम्दोंष्रां किस्त मतंवीं a good man always in difficulties, an evil man frequenting a king's court. These are seven thorns to my mind. Sloka Kramanka Sattaavan, verse number 57 ngakash che chandakopanam, atmiyo nama bhoobujam, utaram api juvamanam, spruhshhto dhati pavakaha. Vritta Anashtup Anvay Chandakopanam bhoobujam, atmiyo nama kashit na asti, spruhshhtahasam pavakaha juvanam utaram api dhati. अतिक्रोधी राजाओं का कोई भी प्रिय नहीं होता अगने हो म करने वाले को भी छूपाने पर जला दीती है Kings full of wrath have verily none whom they call their own The sacred fire burns even the priest who usually offers oblations if he happens to touch it श्लोक क्रमांक अठावन बुर्ष नम्बर फिफ्टी एट मौनान्मोक प्रवचन पटुष चाटुलो जल्पकोवा द्रश्ट पाश्वे वसतिचतदा दूरतश्चा प्रगल्भा ख्षांत्या भीरुर्यदिन सहते प्रायशो नाभिजातः सेवा अधर्मह परमगहनो योगिनाम अप्यगम्या गृत्त मंदा क्रांता अन्वय मौनात मुकहा प्रवचन पटुष चेत वातुलहा जल्पकहावा दृष्टह च पार्श्वे वसति सदा दूरतः अपी च अप्रगल्भा ख्षांत्या भीरुह यदि न सहते प्रायशह न अभिजातः सेवा धर्महा परमगहना योगनाम अप्य अगम्या सेवा धर्मह अत्यंत कटिन है अव योगिवं से हुना दूर्गम्या यदि सेवत मौन रहे तो घूंगा बोलचाल में चतुर हो तो बखवादी समीप रहे तो डीट दूर रहे तो मूर्क सहंशील हो तो दर्पोग और सहंशील नहो तो कुलहीन कहा जाता है One who holds silence is considered dumb. He who is clever in speech is marked a flatterer or a garulous fellow. The man who stands close by is looked upon as forward, while he who remains at a distance is considered bashful. The forbearing is counted as timid. The impetuous is generally viewed as ill-bred. Inscrutable are the rules of conduct in service. They are beyond the comprehension even of contemplative saints. Shloka Kramanka Unshat Verse No. 59 Udbaasitākhilakhalasya vishrunkhalasya Praagjata visdruta nijadham karma vritteh Daivaat avaapta vibhavasyagunadvishosya Gunaadvishahasya nichasya gochargataihi Nichasya gochargatai Sukamapyate kaihi Aisai nirankusha dushta ke samip Kaun sukha poorvaak raha sakta hai Jho sadguna se dhvishrunkta hai Jisnei dhiv se vibhav paaya hai Jiski dushta ta bali bhaati pragat ho goyi hai Aor jiske pooru janma ke kie hoi adham karma Is janma mein udai ho rahe hai What persons can have peace When they happen to fall within the range of a low man Who is as it were a luminary of all scoundrels Who indulges in wicked deeds Commenced before and now developed Who has quite luckily come across wealth And who has been an enemy To all good qualities Shloka Kramanka Saat Verse number 60 Aaramba gurvi kshayni kramena Lagvi pura vridyamati chapaschata Dinasya purvarda pararda vienna Chayeva maitri khala sajjananam Urtta upajati Anwai Khala sat jananam maitri Dinasya purvarda pararda vienna chayeva Aaramba gurvi kramena kshayni Pura lagvi vashchachya vridyamati Dushta aur sajjan maitri din ke Purvarda pratakkal se Dho pahar tak Aur uttar arda Dho pahar se lhekar Sandhya tak Chaya ki naayi hai Dushta ki maitri Aaramba mein Lambi chowdi Aur phir kram se ghti jaati hai Paranthu Sajjanon ki pahalet thodi Aur phir kram se vridyiko Praapta hoti hai The friendship of good men and of evil men differs as widely as the shadow of an object in the first half and the latter half of the day. In the first case, great at the commencement, it gradually diminishes. In the second, small at first, it goes on increasing. Shloka kramanka iksasht Verse number 61 Mruhgameen sajjananam Trunajala santoshvita vrittinam Lugdaka dhivar pishunam Nishkarna vairinu jagati Vritta arya Anvay Trunajala santoshvita vrittinam Mruhgameen sajjananam Lugdaka dhivar pishunam Jagati nishkarna m eva vairinaha Iti durjana ninda Isis samusar mein Mruhgah ghas khaa kar Muchli jala pee kar Aur sajjanan log santosh karke Apna jeevan vjatit karte hai Par Vina karan hi Inse vahe liye Mruhg se Muchwe Muchli se Aur dushta sajjananam se Shatruta karte hai The deer, the fish, and the good Are respectively satisfied with grass, water, and anything that may be got by chance Still in this world, the huntsman, the fisherman, and the wicked are their wanton enemies Thus ends the chapter on the wicked Narrated by Sundar Hatangdi, Michigan, USA A Kata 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 shudar hatangdi uhtar amerika